हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? आपको पता है कि हमने अपना जो चैनल है NCERT KA GYAN, उसमें chapter 2 जो Biological Classification है क्लास 11th का, उसको पूरा कंप्लीट कर दिया है। ठीक है, उसके सारे वीडियो जो है वो अपलोड हो चुके हैं, आप उनको जाके देख सकते हैं। अब देखो, आपको पता है कि यार जो हमारा चैनल है वो बेसिकली किस पे बेस्ड रहता है, NCERT पे बेस्ड रहता है, और हम NCERT की हर एक लाइन को कवर करते हैं। ठीक है, जो कि आपके NEET एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जिन लोगों ने NEET एग्जाम पहले भी दिया होगा उनको पता होगा कि यार NEET में जो क्वेश्चंस आते हैं वो NCERT की लाइन से आते हैं। तो अगर NEET में आपको अच्छा स्कोर करना है तो आपको NCERT को कई बार पढ़ना पड़ेगा, उसकी हर एक लाइन के कंसेप्ट को समझना पड़ेगा। ठीक है, और उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे जो कि NCERT बेस्ड हो या फिर Previous years में आए हुए हो। तो जो हमारा आज का वीडियो है वो भी इसी चीज पे बेस्ड है। हम इस वीडियो में अप्रॉक्स 50 क्वेश्चन करेंगे जो Biological Classification से होंगे और जो पिछले NEET के एग्जाम्स में आए हुए होंगे। ठीक है, तो ये वीडियो काफी बेनिफिशियल आपके लिए रहने वाला है। चलो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन अपने पास क्या है, which of the following are found in extreme saline conditions. Extreme saline condition मतलब जहां पे नमक बहुत ज्यादा है, ठीक है, सैलिनिटी बहुत ज्यादा है, तो वहां पे कौन इनमें से मिलता है। तो देखो इसका, अ, जो आंसर है वो सीधा सा क्या है, आर्की बैक्टीरिया। ठीक है ना, आर्की बैक्टीरिया ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जो आपको ना हार्श हैबिटेट में मिलते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, आर्की बैक्टीरिया होगा। अच्छा, आर्की बैक्टीरिया आपको हार्श हैबिटेट में क्यों मिलते हैं? क्योंकि जो आर्की बैक्टीरिया होती है उनकी जो सेल वॉल होती है वो इनको प्रोटेक्ट करती है हार्श हैबिटेट में। ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। सेकंड क्या है, viroids different from virus in having. अब देखो जो वायराइड्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं वायरस से, किस बेसिस पे? इनमें क्या होता है ना, प्रोटीन कोट नहीं होता है। इनमें आरएनए तो होता है बट प्रोटीन कोट नहीं होता है, तो ये इनका आंसर हो जाएगा। अब जो वायरसेस हैं, ठीक है, वायरसेस में आपको आरएनए भी मिल सकता है, वायरसेस में आपको डीएनए भी मिल सकता है, बट वायरस में क्या होता है, प्रोटीन कोट भी होता है। बट जो वायरॉइड होता है उसमें यहाँ पे आरएनए प्रेजेंट होता है बट लेकिन प्रोटीन कोट नहीं होता है। अब आते हैं हम थर्ड पे। थर्ड क्या है, which among the following are the smallest living cell. तो इसका आंसर आप एकदम बता सकते हो, कई लोगों को पता भी होगा। Known, uh, without a definite cell wall, pathogenic to plant से प्लांट में डिजीज भी करता है, एनिमल्स में भी डिजीज करता है, and can survive without oxygen. तो ये कौन है? ये है माइकोप्लाज्म। ठीक है, माइकोप्लाज्म की जो भी कैरेक्टरिस्टिक है वो यहाँ पे दे रखी है। फोर्थ पे आते हैं, which of the following components provide sticky character to the bacterial cell. अब जो बैक्टीरियल सेल है उसका स्टिकी कैरेक्टर किसकी वजह से आता है? ये आता है ग्लाइकोकैलेक्स की वजह से। ठीक है, जो म्यूसिलेज की कवरिंग होती है, ग्लाइकोकैलेक्स एक्चुअली क्या होता है, आउटर मोस्ट म्यूसिलेजिनस कवरिंग होती है सेल एनवेलप पे, बैक्टीरियल सेल एनवेलप पे। तो इसका आंसर है ग्लाइकोकैलेक्स। ठीक है, फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्या है, DNA replication in bacteria occur. जो डीएनए रिप्लिकेशन है वो बैक्टीरिया में कब होता है?
आपको पता है जब भी डीएनए का रिप्लिकेशन होता है ना, मतलब जब भी, भी सेल डिवीजन होता है तो उस टाइम पे डीएनए का रिप्लिकेशन होता है। अब आपको पता है जो बैक्टीरिया रहता है वो यहाँ पे कैसे डिवाइड करता है, बाइनरी फिजन से, ठीक है ना, एक सेल से दो डिवाइड हो जाते हैं, तो यहाँ पे क्या होता है, बैक्टीरिया डिवाइड कर जाएगा दो नए बैक्टीरियाज में। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा बी, प्रायर टू फिजन। तो जब फिजन हो रहा होता है उस टाइम पे क्या होता है, डीएनए का रिप्लिकेशन होता है। सिक्स्थ क्या है, which one of the following is wrong for fungi. ठीक है, फंगी हमने अभी पढ़े थे, वीडियोस उसके अभी हमने कंप्लीट करे थे, तो उससे Question है which one of the following is wrong for fungi. तो फंगी क्या होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं, बिल्कुल ऑब्वियसली यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या है, all fungi possess a purely cellulosic cell wall. क्या फंगी की सेल वॉल सेलुलोज की बनी होती है? नहीं, वो किसकी बनी होती है, काइटिन की बनी होती है। तो ये आंसर हो जाएगा, मतलब ये गलत हो जाएगा और हमें गलत ही ढूंढना है। इसके अलावा क्या लिखा है, फंगी आर हेटेरोट्रॉफिक, हाँ होते हैं। फंगी यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर भी होते हैं। यूनिसेलुलर फंगस का नाम क्या है, ईस्ट, जो कि यूज होता है बेकरी वगैरह में, ठीक है, ब्रेड वाइन विस्की बनाने के लिए यूज होता है वो। चलो नेक्स्ट Question पे आते हैं। सेवंथ Question है मिथेनोजेंस बिलोंग टू। अब मिथेनोजेंस क्या होते हैं, ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो मीथेन को प्रोड्यूस करते हैं, और ये कहाँ पे मिलते हैं, ये मिलते हैं कैटल के गट में, ठीक है ना, जो गाय भैंस होती है उनकी गट में मिलते हैं। अब मिथेनोजेंस बिलोंग कहाँ से करते हैं, किस में करते हैं, इसका आंसर है आर्की बैक्टीरिया, ठीक है, ये तो सीधा सीधा इसका आंसर है, NCERT की लाइन है। एट्थ Question क्या है, सेलेक्ट the wrong statement, आपको रॉन्ग देखना है। तो यहाँ पे क्या है, आ, अगर हम आ, इसके ऑप्शंस देखें तो क्या है, the cell wall of diatoms are easily destructible. देखो देखो आपको अगर NCERT अपनी पढ़ी है तो आपको यहीं से आंसर मिल जाएगा। डायटम्स जो होते हैं उनकी जो सेल वॉल होती है वो इनडिस्ट्रक्टेबल होती है, मतलब वो ब्रेक नहीं होती है क्योंकि वो सिलिका की बनी होती है। और यहाँ पे क्या लिखा है, cell wall of diatoms are easily destructible, नहीं ये तो इनडिस्ट्रक्टेबल है। तो अगर आपने पढ़ा होगा तो आप इसे सीधे टिक मारेंगे और ये सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है, ओके, हाँ। उसके अलावा अगर हम और भी देखें, diatomaceous earth is formed by the cell wall of diatoms, ये सही बात है। देखो क्या होता है, जो डायटम्स की सेल वॉल होती है वो सेलुलोज की बनी होती है, ओ सॉरी सिलिका की बनी होती है, और वो जल्दी से ब्रेक नहीं होती है, ठीक है, इनडिस्ट्रक्टेबल होती है वो। तो होता क्या है कि जहाँ पे डायटम्स रहते हैं ना, वहाँ पे डायटम्स तो मर जाते हैं, बट लेकिन डायटम्स की जो सेल वॉल होती है वो ब्रेक नहीं होती है क्योंकि वो इनडिस्ट्रक्टेबल है। तो इससे क्या होगा, उस एरिया में बहुत सारी सेल वॉल जो है वो जमा हो जाती है और फिर उसको बोलते हैं डायटोमेशियस अर्थ, ठीक है। बाकी इसके और भी पॉइंट जो है वो सही है। Diatoms are chief producer in oceans, producer का काम करता है ये। दूसरा डायटम्स जो होते हैं माइक्रोस्कोपिक होते हैं और फ्लोट पैसिवली इन वाटर, मतलब जहाँ पानी जाएगा उधर को वो मूव करते हैं। क्लियर। नाइन्थ पे आते हैं, the primitive eukaryotes responsible for the production of biogas from the dung of ruminant animal include the. अब आपको पता है बायोगैस मतलब कौन सी गैस होती है, मीथेन वगैरह होती है, ठीक है। और कौन प्रोड्यूस करेगा, तो सीधा सा आंसर ये है मिथेनोजेंस, ये हमने सेवन्थ में भी देखा था। Then आते हैं which one of the following statement is wrong, गलत कौन सा है। तो अगर हम पहला ऑप्शन देखें, eubacteria are also called false bacteria, नहीं, अगर इसमें लिखूं मैं ट्रू बैक्टीरिया तब ये स्टेटमेंट सही होगा, बट यहाँ पे लिखा है फॉल्स, इसका मतलब ये स्टेटमेंट क्या है, गलत, और हमें ढूंढना था गलत को ही, ठीक है। उसके अलावा फाइकोमाइसीट्स जो होती हैं ऑल्सो कॉल्ड एल्गल फंगी, और साइनोबैक्टीरिया जो रहता है वो क्या रहता है, ब्लू ग्रीन एल्गी कहलाता है। Golden algae are also called desmids, ये ब्रैकेट में लिखा है NCERT में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए वाला। इलेवन जो है वो हमें क्या बोलता है, which one, which of the following statement is wrong for viroid. Viroid के लिए रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है, ठीक है। तो अगर हम इसको देखें तो यहाँ पे क्या दिया है, दे कॉजेज इन्फेक्शन, ठीक है, सही बात है, वायरॉइड जो होते हैं इन्फेक्शन करते हैं। इसके अलावा क्या दिया है, their RNA is of high molecular weight. देखो ये क्वेश्चन, ये जो ऑप्शन है क्या है, जो वायरॉइड होता है उसका जो आरएनए होता है वो कैसा होता है, लो मॉलिक्यूलर वेट का होता है, तो यहाँ पे हाई दिया है तो ये ऑप्शन हो जाएगा गलत, मतलब हमारे लिए ये सही ऑप्शन है। बाकी क्या है, दे लैक अ प्रोटीन कोट, इनमें प्रोटीन कोट नहीं होता है obviously, they are smaller than viruses, ये भी सही है। ट्वेल्थ क्या है, one of the major component of cell wall of most fungi is, ठीक है, तो ज्यादातर फंगी की जो सेल वॉल होती है वो किस चीज की बनी होती है, काइटिन की बनी होती है, क्लियर है। इसके अलावा काइटिन के अलावा यहाँ पे पॉलीसैकेराइड भी प्रेजेंट होता है, ठीक है, काइटिन के साथ पॉलीसैकेराइड भी होता है फंगस की सेल वॉल में। Then thirteen question क्या कहता है, chrysophytes, euglenoid, dinoflagellates and slime moulds are included in the kingdom. अब ये सब कौन से किंगडम में मिलते हैं, ये मिलते हैं किंगडम प्रोटिस्टा में। तो ये तो देखो ये डायरेक्ट डायरेक्ट इसके आंसर हैं, ठीक है, अगर क्लियरली पढ़ा रहता है NCERT तो ये हो जाता है। फोर्टीन क्या है, which one is wrong statement, इनमें से रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है, ठीक है। तो क्या बोला यहाँ पे, haploid endosperm is typical feature of gymnosperm. तो हैप्लॉइड एंडोस्पर्म जो होता है वो एक फीचर होता है किसका, जिम्नोस्पर्म का। This is, this is right, ठीक है, ये सही है। फिर brown algae have chlorophyll A and C and fucoxanthin, ये भी सही ऑप्शन है। Then इसके बाद क्या है, archegonia are found in bryophytes, pteridophytes and gymnosperms, ठीक है, ये वाला जो ऑप्शन है ये भी सही है। और म्यूकर हैज बाइफ्लैजिलेटेड जूस्पोर, अब यहाँ पे क्या बोला, म्यूकर, म्यूकर क्या होता है, मेंबर होता है जाइगोमाइसीट्स का, ठीक है, किसका, जाइगोमाइसीट्स का, जिसमें क्या होते हैं, मोटाइल सेल्स होते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है कि जो जू स्पोर्स होते हैं या जो आप बोल सकते हो प्लानो गैमेट्स होते हैं जो कि मूवेबल होते हैं गैमेट्स, वो इनमें एब्सेंट होते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला है, Mucor have biflagellated zoospore, वो कह रहा है होता है, बट लेकिन जो म्यूकर होता है उसमें जू स्पोर्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये, ठीक है, रॉन्ग, क्योंकि अपने को देखना था। नेक्स्ट है the imperfect fungi which are decomposers of litter and help in mineral cycle belong to. NCERT की लाइन है प्रॉपर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, इम्परफेक्ट फंगी। इम्परफेक्ट फंगी कौन से होते हैं, जिनमें कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, ठीक है ना। तो, अ, यहाँ पे जो, अ, इसका आंसर क्या होगा, क्या होगा, deuteromycetes. Deuteromycetes are imperfect fungi, और ये लिटर का डिकम्पोजिशन भी करते हैं और मिनरल साइकिल में भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। सिक्सटीन Question है, the structure that help some bacteria to attach to rocks and hold tissues are, ठीक है। तो ये डायरेक्ट डायरेक्ट Question है, इसका आंसर क्या है, फिम्ब्री। इसका आंसर क्या है, फिम्ब्री, ठीक है, ये दिया हुआ भी है। सेवेंटीन Question है, select the wrong statement. The term contagium vivum fluidum was coined by M W Beijerinck, तो ये सही है, ठीक है, इन्होंने दिया था। इसके अलावा क्या है यहाँ पे, mosaic disease in tobacco and AIDS in human are caused by virus, बिल्कुल सही बात है, वायरस से ही होती है बीमारी। इसके अलावा सी क्या है, viroids are discovered by DJ Ivanovsky. तो ये क्या बोला, वायरॉइड जो होते हैं उसको किसने डिस्कवर किया था, डीजे इवानोस्की नहीं, इसको किसने डिस्कवर किया था, टी ओ डीनर ने। कब किया था, 1971 में, ठीक है, क्लियर है। चलो आगे आ, देखते हैं यहाँ पे जो डी है वो क्या है, W M Stanley shows that virus could be crystallized, तो ये भी लाइन है NCERT की, सही है ये, ठीक है। तो हमारा जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो ये वाला हो जाएगा। Then eighteen क्या है, in which group of organism the cell wall form two thin overlapping shell which fit together. अब ये आपको पता होगा thin, two thin overlapping shells होते हैं जो कि किसकी तरह हो जाते हैं, सोप बॉक्स की तरह भी ओवरलैप कर जाते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा क्राइसोफाइट्स, क्योंकि क्राइसोफाइट्स के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, इंक्लूड डायटम्स एंड डेस्माइट्स होते हैं। और आपको पता है डायटम्स में वहाँ पे लिखा हुआ भी है कि इनमें क्या होता है कि जो ये, अ, टू थिन ओवरलैपिंग शेल्स होते हैं ना इनके सेल वॉल में, वो सोप बॉक्स की तरह फिट हो जाते हैं। तो इसका आंसर क्या है, क्राइसोफाइट्स, ठीक है। Question 19 है, pick up the wrong statement. तो पहला क्या है, सम फंगी आर इडेबल। हाँ बिल्कुल, कुछ फंगी इडेबल होते हैं, जैसे कि कॉमन मशरूम है उसको हम खाते हैं। उसके अलावा क्या होते हैं, एस्कोमाइसीट्स के अंदर क्या आते हैं, हमने पढ़ा था, आ, एक आते हैं मोरल्स और आते हैं ट्रफल्स, ये इडेबल होते हैं, ठीक है, और डेलिकेशियस होते हैं, मतलब स्वादिष्ट भी होते हैं ये, ठीक है।
Nuclear membrane is present in Monera. तो मोनेरा क्या होते हैं? मोनेरा होते हैं यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट्स, और प्रोकैरियोट जो होते हैं उनके न्यूक्लियस के चारों तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं मिलती है, और यहाँ पे लिखा है मिलती है, तो ये अपना रॉन्ग हो गया स्टेटमेंट, ठीक है। इसके बाद क्या है, cell wall is absent in Animalia, सही बात है, सेल वॉल नहीं होती है। Then क्या है, Protista have patho, Protista have photosynthetic and heterotrophic mode of nutrition, ये सही है, फोटोसिंथेटिक भी होते हैं, हेटरोट्रॉफिक भी इसमें होता है। Then आता है चूज द रॉन्ग स्टेटमेंट, इनमें से रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है? Morels and truffles are poisonous mushroom. देखो अब भी मैंने डिस्कस किया था इसके बारे में, मोरल्स और जो ट्रफल्स होते हैं वो क्या होते हैं, इडेबल होते हैं और डेलिकेशियस होते हैं, खाने में भी अच्छे होते हैं। तो पहला ही ऑप्शन जो है वो अपने को मिल गया, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। उसके बाद क्या है, yeast is unicellular and useful in fermentation, ये सही है। ईस्ट क्या है, ईस्ट एक फंगस है, बट लेकिन ये यूनिसेलर है। देखो फंगस जो होती है वो मल्टी सेलर होती है जनरली, बट लेकिन ईस्ट एक ऐसी फंगस है जो यूनिसेलर है और फर्मेंटेशन में इन्वॉल्व होती है। Cake, bread, wine, beer, whisky, ये सब बनाने में यूज होती है। और ईस्ट का नाम क्या है उसका, उसका नाम है सैक्रोमाइसिस सेरेविसी। फिर Penicillium is multicellular and produce antibiotics, ठीक है, एंटीबायोटिक्स प्रोड्यूस करने में हेल्प करते हैं पेनिसिलियम, जिससे बनती है पेनिसिलिन। फिर डी है, Neurospora is used in study of biochemical genetics, NCERT की लाइन है। न्यूरोस्पोरा जो होता है वो बायोकेमिकल जेनेटिक्स में बहुत ज़्यादा यूज होता है, क्योंकि एक तो इसकी लाइफ साइकिल कम होती है, छोटी होती है लाइफ साइकिल, ईजिली ग्रो होता है, और जो आ, क्या कहते हैं डोमिनेंट रिसेसिव कैरेक्टर होते हैं वो भी हम आसानी से इसमें देख सकते हैं, ठीक है। 21 पे आते हैं। 21 क्या है, cell wall is absent in, अब देखो यहाँ पे आपको मिल गया ना आंसर, माइकोप्लाज्म। माइकोप्लाज्म जो होता है स्मॉलेस्ट लिविंग सेल है नोन, ठीक है, और इस पे सेल वॉल नहीं होती है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। इसके अलावा क्या है, नॉस्टॉक। अब नॉस्टॉक क्या है, एक साइनोबैक्टीरिया है, और साइनोबैक्टीरिया किसमें आता है, किंगडम मोनेरा में आता है, तो इसमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है। इसके बाद आता है एस्परगिलस। एस्परगिलस जो होता है वो एक फंगस होती है, ठीक है, जिसमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है और किसकी बनी होती है, काइटिन की बनी होती है। फिर फ्यूनेरिया है। अब ये जो फ्यूनेरिया है ये किसमें आता है, ब्रायोफाइट्स में आता है, जो कि किंगडम प्लांटे में आता है, और प्लांट्स के ऊपर तो सेल वॉल प्रेजेंट होती है। Question 22 है, true nucleus is absent in. तो ट्रू न्यूक्लियस एक्चुअल में होता क्या है? ट्रू न्यूक्लियस का मतलब है ऐसा न्यूक्लियस जिसके चारों तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है। और किसके चारों तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है? यूकैरियोट्स में। प्रोकैरियोट्स का जो न्यूक्लियस होता है उसके चारों तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है, ठीक है। तो true nucleus is absent in, अपने को क्या ढूंढना है, अपने को यहाँ पे ढूंढना है प्रोकैरियोटिक कौन है, ठीक है। 23 है, which one of the following match is correct, कौन सा मैच करेक्ट है? तो पहला ऑप्शन क्या है, म्यूकर रिप्रोडक्शन बाय कंजुगेशन। अब देखो जो म्यूकर होता है ना उसमें क्या होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, और किसके थ्रू होता है, जू स्पोर्स और एप्लानोस्पोर्स की मदद से, ठीक है। उसमें अब म्यूकर को कहाँ पे दिखा रखा है, एस्कोमाइसिट्स में। तो जो म्यूकर होता है वो एस्कोमाइसिट्स में नहीं आता, वो आता है फाइकोमाइसिट्स में, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो तो गलत हो जाएगा।
Then B क्या है? एगेरिकस। अब देखो जो एगेरिकस होता है उसको क्या बोलते हैं? मशरूम, ठीक है, कॉमन मशरूम है ये, और ये बेसिडियोमाइसिट्स में मिलता है। बट लेकिन क्या ये पैरासिटिक फंगी है? नहीं, ये पैरासिटिक नहीं है, ये सेप्रोफिटिक फंगी है, ठीक है ना, सेप्रोफिटिक होती है ये। सी है फाइटोप्थोरा। अब देखो जो फाइटोप्थोरा होता है ना, ये ट्रू फंगस नहीं होती, ये फंगस की तरह बिहेव तो करती है बट फंगस ये नहीं होती है, ठीक है। तो बेसिडियोमाइसिट्स का यहाँ पे कोई सवाल नहीं उठता है, एक्चुअली ये फंगस नहीं है फाइटोप्थोरा, बट लेकिन कई जगह पे यहाँ पे लिखा है कि it is belongs to the phycomycetes, ठीक है, तो ये तो ऑप्शन वैसे ही गलत हो गया। इसके अलावा क्या है, then है आपके पास अल्टरनेरिया, ठीक है। अभी जो अल्टरनेरिया है ये बिलोंग करता है किसको? ड्यूटेरोमाइसिट्स को ऑब्वियसली। इसमें क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो रहता है वो एब्सेंट रहता है, क्योंकि ड्यूटेरोमाइसिट्स क्या रहते हैं, ये रहते हैं इम्परफेक्ट फंगी, इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो option D is correct. Then आता है twenty four, five kingdom system of classification suggested by R H Whittaker is not based on. अब इसका आंसर देने के लिए आपको टेबल याद होनी चाहिए। एक टेबल है ना जिसमें सिस्टम ऑफ Classification दे रखा है, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. इनको किस कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे हमने क्लासीफाई किया था? हमने किया था प्रेजेंस और absence of a well defined nucleus, मतलब प्रोकैरियोट और यूकैरियोट के बेसिस पे डिफाइन किया था, ठीक है। उसके अलावा मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेस पे किया था कि ये, ये, आ, ये पैरासिटिक है, सेप्रोफिटिक है, ये ऑटोट्रॉफिक है या हेटरोट्रॉफिक है, इस बेसिस पे हमने किया था। फिर था कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, ये यूनिसेलर है या ये मल्टीसेलर है। बस उस बट उस टेबल में कहीं पे भी मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के बारे में बात नहीं करी गई है। तो the answer is B. Twenty fifth आता है, which of the following show coiled RNA strand and capsomere. किसमें कैप्सोमेयर मिलता है और कॉइल्ड आरएनए स्ट्रैंड मिलता है? तो अगर इसको आपको डायग्राम पता होगा तो ये बात कर रहा है किसकी, टोबैको मोज़ेक वायरस की, ठीक है। टोबैको मोज़ेक वायरस जो होता है उसमें आरएनए प्रेजेंट होता है, ठीक है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है, और उसके ऊपर क्या रहती है, प्रोटीन की कवरिंग रहती है, जिसको बोलते हैं क्या, कैप्सोमेयर। एक्चुअली जो कैप्सोमेयर होता है ये क्या करता है, आरएनए को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो ये तो डायरेक्टली डायग्रामेटिक बेस्ड डायग्राम है। अच्छा, टोबैको मोज़ेक वायरस के बगल में एक और डायग्राम बना रखा है, ये वाला, ये क्या चीज़ है, प्लीज कमेंट करके मुझे बताइए। अब आते हैं ट्वेंटी सिक्स पे। ट्वेंटी सिक्स क्या है, वायरसेस have. अब यहाँ पे वायरसेस की कैरेक्टरिस्टिक दे रखी, दे रखी है, ठीक है। Viruses have DNA enclose in a protein coat, सही बात है। वायरस जो होता है वो क्या होता है जनरली, न्यूक्लियो प्रोटीनिशियस होता है, मतलब उसमें न्यूक्लिक एसिड भी होता है और प्रोटीन भी होता है। ये NCERT की लाइन दे रखी है, ठीक है। उसके अलावा क्या बोला, वायरसेस have prokaryotic nucleus, ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं बोला जा सकता क्योंकि वायरस को हम सेलुलर मानते ही नहीं है ना, वायरस को तो सेल माना भी नहीं जाता है, ए सेलुलर रहता है ये। फिर सिंगल क्रोमोसोम, यहाँ पे क्रोमोसोम की कोई बात नहीं होती है, ठीक है। Viruses have both RNA and DNA, हाँ वायरसेस में आरएनए और डीएनए होता है, बट लेकिन यहाँ पे प्रोटीन कोड भी प्रेजेंट होती है।
ठीक है, तो इसका सही आंसर जो है वो ए होना चाहिए। 27 है archaebacteria different from eubacteria in. अब देखो जो आर्की बैक्टीरिया होता है वो you bacteria से कैसे अलग होता है? You bacteria basically क्या होता है? ट्रू बैक्टीरिया। और आर्की बैक्टीरिया क्या होते हैं? एंशिएंट बैक्टीरिया, ठीक है ना, जो आपको बहुत हार्श हैबिटेट में मिलते हैं। तो इनमें डिफरेंस क्या है? सेल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर, ये आंसर इसका सही है, क्योंकि जो आर्की बैक्टीरिया होते हैं उनमें आपको पेप्टाइडोग्लाइकान नहीं मिलती है, ठीक है, बट जो you bacteria है, मतलब जो ट्रू बैक्टीरिया है, उनमें आपको पेप्टाइडोग्लाइकान की लेयर मिलती है। Mode of nutrition, cell shape, mode of reproduction, ये सब इनमें सेम होता है। डिफरेंस सिर्फ किसमें होता है? सेल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर का। और सेल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होने की वजह से ही जो आर्की बैक्टीरिया है वो आपको बहुत हार्श हैबिटेट में मिल जाएँगे, ठीक है ना, जहाँ पे और कोई लाइफ फॉर्म नहीं रह सकती वहाँ ये रह जाते हैं। ओके, 28 पे आते हैं। 28 क्या है? Which structure perform the function of mitochondria and bacteria. Okay, ये Question वैसे यहाँ पे दिया नहीं है, बट लेकिन इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा? मीजोसोम्स। जो मीजोसोम्स होते हैं ना वो कैरेक्टराइज सर्कुलर फॉर्म के होते हैं, ठीक है, इनकी जो शेप होती है कैसी होती है? सर्कुलर रहती है। और मीजोसोम्स बनते कैसे हैं? देखो जैसे ये बैक्टीरिया है, ठीक है, बैक्टीरिया की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना, ठीक है, बैक्टीरिया की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वही डेवलप्ड होती है अंदर को और क्या बना देती है? मीजोसोम्स बना देती है, ठीक है। और मीजोसोम्स जो होते हैं वो बिहेव करते हैं same as that of the mitochondria. 29 क्या है? The motile bacteria are able to move by. अब देखो जो मोटाइल बैक्टीरिया होते हैं वो मूव कैसे कर पाते हैं? Because उसमें क्या रहता है? फ्लैजेला रहता है, ठीक है। फ्लैजेला जो होते हैं एक मोटाइल ऑर्गन इनमें प्रेजेंट होता है। थर्टीएथ है एनॉक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस कैरेक्टरिस्टिक ऑफ। अब ये एनॉक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस क्या होता है? जनरली फोटोसिंथेसिस में क्या होता है पहले इसको समझते हैं। देखो आपको पता है फोटोसिंथेसिस में जो इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ती है उसको कौन देता है? वाटर, ठीक है। तो फोटोसिंथेसिस में जो वाटर है वो इलेक्ट्रॉन डोनर होता है, और जब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेट किया जाता है वाटर के द्वारा तो वाटर स्प्लिट हो जाता है, ब्रेक हो जाता है, किसमें? O two plus hydrogen में, ठीक है, ये अपने को पता है। अब जो एनॉक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस होता है इसमें वाटर जो है वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट नहीं करता है, इसमें कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है। आई बात समझ में? इसलिए, इसलिए इस केस में क्या होता है, एनॉक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, जो ऑक्सीजन है वो रिलीज नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे वाटर इन्वॉल्व ही नहीं हुआ ना, तो ऑक्सीजन भी रिलीज यहाँ पे नहीं होती है। ओके, तो ये किसमें होती है बेसिकली? देखो अगर ये पता होगा तभी हो जाता है, सीधी सी बात। इसका ए आंसर है, ठीक है, रोडोस्पाइरिलम जो रहता है उसमें एनॉक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस प्रेजेंट होता है।
Then 31 पे आते हैं, which of the following are likely to be present in deep sea water. Deep sea water में कौन मिलता है? अब अगर मैं बोल रहा हूँ डीप सी वाटर तो वो कैसे हैबिटेट हो जाएगा? हार्श हैबिटेट हो जाएगा, मुश्किल हैबिटेट हो जाएगा। तो वहां पे जनरली आपको कौन मिल सकते हैं? आर्की बैक्टीरिया, क्योंकि जो आर्की बैक्टीरिया होते हैं वो आपको हार्श हैबिटेट में मिलते हैं, ठीक है। 32 है पिगमेंट कंटेनिंग मेम्ब्रेन एक्सटेंशन। देखो क्या बोल रहा है, pigment containing membrane extension in some cyanobacteria are. जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं उनकी जो मेम्ब्रेन होती है वो मेम्ब्रेन थोड़ा एक्सटेंड होके, थोड़ा ग्रो करके एक स्ट्रक्चर बनाती है जिसके अंदर पिगमेंट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब वो स्ट्रक्चर कौन सा होता है? वो स्ट्रक्चर होता है क्रोमेटोफोर, ठीक है। अब क्रोमेटोफोर एक्चुअली क्या होता है? एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो कि मेम्ब्रेन के एक्सटेंशन से बनता है, ठीक है। और ये जो क्रोमेटोफोर होता है ना, ये फोटोसिंथेसिस में इन्वॉल्व होता है। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, हेट्रोसिस्ट कुछ याद आ रहा है? हेट्रोसिस्ट जो होता है ये नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है। किस में करता है ये आप मुझे प्लीज कमेंट करके बताइए। ओके, 33 क्या है? Why is a capsule advantageous to a bacterium. ठीक है, बैक्टीरियम में जो कैप्सूल बनी रहती है वो उसके लिए एडवांटेजियस क्यों होती है? इसका आंसर देखो, आ, आपने अगर क्लास ट्वेल्थ में ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट पढ़ा होगा, ठीक है, तो उससे मिल जाएगा आपको। ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट में आपको पता है ग्रिफिथ ने दो टाइप के स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया बैक्टीरिया लिए थे, एक आर स्ट्रेन वाला लिया था, एक एस स्ट्रेन वाला लिया था, ठीक है। जो एस स्ट्रेन होता है उसके चारों तरफ क्या होती है? कैप्सूल होती है, मतलब म्यूकस की कवरिंग होती है, ठीक है। और आर स्ट्रेन के चारों तरफ म्यूकस की कवरिंग नहीं होती है, ठीक है। तो जो एस स्ट्रेन होता है वो एस स्ट्रेन जो होस्ट का इम्यून सिस्टम होता है, ठीक है, उससे बच जाता है। जैसे कि ऐसे समझते हैं, ग्रिफिथ ने क्या किया था, एक चूहा लिया था, ठीक है, चूहे के अंदर क्या किया था, एस स्ट्रेन बैक्टीरिया को डाल दिया था जिसके ऊपर कैप्सूल है, जिसके ऊपर कवरिंग है। तो क्या हुआ, जो चूहे का इम्यून सिस्टम है अब वो एक्टिवेट होगा और इस एस स्ट्रेन को मारने की कोशिश करेगा, बट नहीं मार पाएगा क्योंकि एस स्ट्रेन के चारों तरफ क्या है, कैप्सूल प्रेजेंट है, म्यूकस की कवरिंग प्रेजेंट है, ठीक है। तो इस वजह से जो एस स्ट्रेन है वो बच जाएगा। बट are strain को अगर हम चूहे में डालते हैं, ठीक है, तो चूहे का जो इम्यून सिस्टम है वो आर स्ट्रेन को मार देगा क्योंकि आर स्ट्रेन के चारों तरफ कोई भी कवरिंग नहीं है। तो इसका अगर हम आंसर देखें तो क्या रहेगा यहाँ पे, it allow bacterium to hide from host immune system. Host के इम्यून सिस्टम से बचाने का काम करता है ये capsule. Clear. Which of the following is true for fungi. Fungi के लिए ट्रू क्या है? They lack a rigid cell wall. क्या इसमें रिजिड सेल वॉल नहीं होती है? इसमें रिजिड सेल वॉल होती है, और किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है, ठीक है। They are heterotrophic.
सही है क्या? हाँ, ये हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। दे लैक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, क्या इनमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है? क्या फंगस प्रो, प्रोकैरियोटिक होते हैं? नहीं, फंगस तो यूकैरियोटिक होते हैं, तो इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे क्या लिखा है, दे आर फेगोट्रॉफ्स। फेगोट्रॉफ्स क्या होता है? फेगोट्रॉफ्स ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो दूसरे ऑर्गेनिज्म को इनगल्फ कर लेते हैं, मतलब खा जाते हैं, ठीक है। तो ये तो ऐसा नहीं होता है, तो इसका आंसर बी होगा। 35 है, which statement is wrong for viruses. तो पहला क्या है, ऑल आर पैरासाइट. तो जितने भी वायरस होते हैं वो ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं, मतलब उनको होस्ट की जरूरत रहती रहती है। तो फर्स्ट इज करेक्ट. बी क्या है, all of them have helical symmetry. तो जितने भी वायरस होते हैं वो क्या कह रहे हैं, उन सब में हेलिकल सिमेट्री होती है। ऐसा नहीं होता है। हेलिकल सिमेट्री मतलब इलोंगेटेड बॉडी, ठीक है। इलोंगेटेड बॉडी होती है जैसे कि टोबैको मोज़ेक वायरस की होती है, बट क्यूबॉइडल भी होती है ऐसे तो, रॉम्बिक होती है, राउंडेड होती है, पॉलीहेड्रल होती है, बहुत डिफरेंट टाइप की होती है, ठीक है। तो सिर्फ हेलिकल नहीं होती, तो दिस इज रॉन्ग, ठीक है। They have ability to synthesize nucleic acid and protein. हाँ, इनमें एबिलिटी होती है कि ये न्यूक्लिक एसिड को बना सकते हैं और प्रोटीन को भी बना सकते हैं। इसी तरीके से तो ये रिप्लिकेट भी करते हैं। फिर antibodies have no effect on them. Anti sorry antibiotics, antibiotics क्या होती है? ऐसी मेडिसिन होती हैं, ऐसे केमिकल्स होते हैं जो बैक्टीरिया पे अटैक करते हैं, तो वायरस पे कोई भी अटैक नहीं करेंगे, तो ये भी सही है। तो आंसर इज बी. 36 है, maximum nutritional diversity is found in group. अब देखो जितने भी ये ग्रुप हैं इनमें कौन सा ऐसा है जिसमें सबसे ज्यादा मैक्सिमम न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी है, मतलब कौन सा ऐसा है जो बहुत तरीके से अपना खाना ले सकता है, ठीक है। तो पहले बात करते हैं किसकी, फंगस की, ठीक है। तो जो फंगस होते हैं वो कैसे होते हैं, हेट्रोट्रॉफिक होते हैं, सेप्रोफिटिक भी होते हैं और ये पैरासिटिक भी होते हैं, ठीक है। तो इनमें इतना रहता है। बी आ जाते हैं एनिमेलिया। तो एनिमेलिया क्या होते हैं, हेट्रोट्रॉफिक होते हैं। हेट्रोट्रॉफिक में होलोजोइक हो सकते हैं ये और सेप्रोफिटिक हो सकते हैं ये। इसके बाद आता है प्लांटे ले लेते हैं, करेक्ट आंसर तो फिर मिल ही जाएगा। प्लांटे जो रहते हैं वो ऑटोट्रॉफिक रहते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं ये। मोनेरा जो रहते हैं, ठीक है, तो मोनेरा जो रहते हैं ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं। ऑटोट्रॉफिक में जैसे ये कीमोसिंथेटिक होते हैं, फोटोसिंथेटिक भी होते हैं ये, और हेट्रोट्रॉफिक भी होते हैं। हेट्रोट्रॉफिक में ये सेप्रोफिटिक भी होते हैं और पैरासिटिक भी होते हैं। तो सबसे ज्यादा न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी मोनेरा में मिलती है। क्लियर है। इसके बाद आते हैं 37 पे। 37 क्या है, nuclear membrane is absent in. तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन किसमें एब्सेंट होगी, तो आपको ढूंढना है प्रोकैरियोटिक कौन है इनमें से, ठीक है ना, तो उसमें एब्सेंट होगी। तो पहला क्या दे रखा है यहाँ पे, पेनिसिलियम, ठीक है। तो पेनिसिलियम क्या होता है, एक फंगस होता है। एगेरिकस भी एक फंगस होता है। फंगस क्या होते हैं, फंगस होते हैं यूकैरियोटिक, तो इनमें तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मिलेगी। इसके अलावा क्या हो गया यहाँ पे, वॉलवॉक्स हो गया। वॉलवॉक्स क्या रहता है, एक एल्गी रहता है, ये भी क्या रहता है, यूकैरियोटिक होता है। बट जो नॉस्टॉक होता है, ठीक है, नॉस्टॉक क्या होता है, एक साइनोबैक्टीरिया है, मतलब ये प्रोकैरियोटिक है, तो इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होगा। तो करेक्ट आंसर is nostoc.
Then आते हैं थर्टी एट पे, the cyanobacteria are also refer to as, ये तो, ये तो बहुत ही आसान है, एकदम आता है दिमाग में ना, तो this is also called blue green algae, ठीक है। थर्टी नाइन क्या है, the most abundant prokaryotes helpful to human in making curd from milk, ठीक है। मोस्ट एब्यूडेंट कौन सा प्रोकैरियोट है जो कि हेल्पफुल होता है ह्यूमन के लिए मिल्क से दही बनाने में and in production of antibiotics बनाने में, ठीक है, are the ones categorise as, तो इनमें से कौन सा है, ठीक है। तो देखो जो इसमें साइनोबैक्टीरिया है, साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी होता है, तो ये तो रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है दही वगैरह बनाने के लिए। आर्की बैक्टीरिया तो ये हार्श हैबिटेट में मिलता है, तो वहाँ कहाँ दही बनाएँगे जाके, ठीक है। कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, कीमोसिंथेटिक मतलब केमिकल्स की मदद से ये अपना खाना ऑब्टेन करते हैं, तो ये भी नहीं होता है इस केस में। जनरली इसका मेरे को सीधे से आंसर आपको बताना है हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया। जो भी हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया होते हैं ना, वो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे कि इसमें क्या आ जाते हैं, हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया जो हैं वो किसके अंदर आते हैं, एक्टिनोमाइसिट्स के अंदर आते हैं, ठीक है ना, एक्टिनोमाइसिट्स के अंदर आते हैं और ये हेट्रोट्रॉफिक होते हैं। इसके अलावा जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होता है जो कि मिल्क से कर्ड बनाता है, वो भी हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया होता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। Question फोर्टी है, which one single organism और the pair of organism is correctly assigned to it और their name taxonomic group. तो यहाँ पे जो सिंगल ऑर्गेनिज्म दे रखा है या पेयर में जो ऑर्गेनिज्म दे रखे हैं, क्या ये करेक्टली असाइन है अपने टेक्सोनॉमिक ग्रुप के साथ? इसको समझते हैं, ऑप्शन से समझ में आ जाएगा। ए क्या बोलता है, paramecium and plasmodium belong to the same kingdom. क्या ये कह रहा है कि जो पैरामीशियम और प्लाज्मोडियम है सेम किंगडम को बिलोंग करते हैं एज that of पेनिसिल-, पेनिसिलियम, ठीक है। तो इसका मतलब क्या ये सबके सब एक सेम किंगडम को बिलोंग करते हैं? तो देखते हैं इसको, जो पैरामीशियम है, ठीक है, और जो प्लाज्मोडियम है वो किंगडम प्रोटिस्टा को बिलोंग करता है, ठीक है। और जो पेनिसिलियम होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, फंगस को। तो ये तो हो गया गलत, ठीक है। बी क्या है, lichen is a composite organism formed from the symbiotic association of an algae and a protozoa. क्या बोला उसने, एल्गी और प्रोटोजोआ का सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है लाइकेन। नहीं, जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन इसमें होता है वो किसका होता है, एल्गी एंड फंगस का होता है, ठीक है। तो ये गलत हो जाएगा। सी कहता है yeast use in making bread and beer is a fungus. तो ये सही है, ईस्ट मतलब कि सैक्रोमाइसिस सेरेविसिस का एग्जाम्पल है, is a fungus जो कि यूज होती है क्लास एस्कोमाइसिट्स में, ठीक है, ये एस्कोमाइसिट्स में आती है और ये बेकरी में यूज होती है, ठीक है ना, और बियर वाइन विस्की वगैरह बनाने में भी यूज होती है।
Then D क्या है? Nostoc and Anabaena are example of Protista. तो वो कह रहा है नॉस्टॉक और एनाबिना जो है वो एग्जाम्पल है प्रोटिस्टा का। नॉस्टॉक और एनाबिना जो है वो एग्जाम्पल होते हैं किसके? साइनोबैक्टीरिया या ब्लू ग्रीन एल्गी के। और साइनोबैक्टीरिया किसमें आते हैं? किंगडम मोनेरा में। 41 है which of the following microbes form symbiotic association with plants and help them in their nutrition. मतलब कौन से ऐसे माइक्रोब्स हैं जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन में रहते हैं प्लांट्स के साथ और मिनरल को ऑब्टेन करने में हेल्प करते हैं प्लांट की, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो जो एजोटोबैक्टर है, एस्परगिलस है या ट्राइकोडर्मा है, ये क्या होते हैं? फ्री लिविंग होते हैं। फ्री लिविंग है मतलब ये किसी के साथ एसोसिएशन में नहीं रहते हैं, ठीक है। हाँ, ये फ्री लिविंग होते हैं बट ये प्लांट की हेल्प करते हैं न्यूट्रिशन को ऑब्टेन करने में, ठीक है, ये ठीक है, बट लेकिन वो फ्री लिविंग है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन नहीं दिखाते, तो ये आंसर तो जाएँगे गलत। ग्लोमस, अब जो ग्लोमस होता है वो क्या होती है? एक फंगस होती है जो सिम्बायोटिकली प्लांट के साथ रहती है और प्लांट के साथ मतलब प्लांट की हेल्प करती है मिनरल्स को एब्जॉर्ब करने में, तो इसका आंसर है ग्लोमस, ठीक है। In the five kingdom classification Chlamydomonas and Chlorella has been included in. तो फाइव किंगडम Classification में क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला को कहां पे रखा जाता है? देखो, जब फाइव किंगडम Classification नहीं आया था उस टाइम पे क्या किया गया था, जो क्लेमाइडोमोनास है, जो क्लोरेला है, उसको किस में रख दिया था? एल्गी में। और एल्गी को किस में रखा था? प्लांट्स में, ठीक है। क्यों रखा था प्लांट्स में, क्यों रखा गया था? क्योंकि क्लेमाइडोमोनास और जो क्लोरेला है उनमें क्या प्रेजेंट है? Cell wall. बस इस बेसिस पे इनको एल्गी में रख दिया था और एल्गी को उसमें प्लांट में इंक्लूड कर दिया गया था, ठीक है। बट लेकिन उसके बाद इनको वहां से निकाला गया और कहाँ रखा गया फिर? किंगडम प्रोटिस्टा में, ठीक है। इन दोनों को फिर किंगडम प्रोटिस्टा में रख दिया गया क्योंकि ये क्या है? यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स हैं। 43 है which one of the following also act as catalyst in bacterial cell, ठीक है। बैक्टीरियल सेल में कैटलिस्ट की तरह कौन काम करता है इनमें? तो इसका आंसर है 23 S R R N A. देखो ये आपको ये ध्यान रखना है, जो 23 S R R N A होता है ना, ये बैक्टीरिया में प्रोटीन बनाने में रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है। 44 इन you bacteria मतलब true bacteria, a cellular component that resembles eukaryotic cell is, मतलब you bacteria जो कि बैक्टीरिया होता है उसका कौन सा ऐसा सेलुलर पार्ट है जो कि यूकैरियोटिक सेल के पार्ट से मिलता है? तो पहला क्या है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो ऑब्वियसली इसका आंसर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, बाकी चीजें इनमें डिफरेंट होती है, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्यों सिमिलर होती है? क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है वो फॉस्फोलिपिड की बनी रहती है, बैक्टीरिया में भी और यूकैरियोटिक सेल में भी। बट हल्का सा जो डिफरेंस आता है वो क्या आता है कि जो प्रोकैरियोटिक मेम्ब्रेन होती है ना, उसमें आपको बहुत कम टाइप के ही फॉस्फोलिपिड मिल पाते हैं, बट लेकिन जो यूकैरियोटिक प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है उसमें बहुत डिफरेंट टाइप के आपको फॉस्फोलिपिड्स मिलते हैं, ठीक है। और बाकी जो न्यूक्लियस है, जो राइबोसोम है, जो सेल वॉल होते हैं ना, उनमें आपको डिफरेंस दिखेगा, ठीक है। फोर्टी फिफ्थ है, which one of the following organism is not eukaryotic. इनमें से यूकैरियोटिक कौन सा नहीं है? तो पहला क्या है, पैरामीशियम कॉर्डेटम। अब जो पैरामीशियम कॉर्डेटम होता है वो एक यूनिसेलुलर प्रोटिस्ट होता है, ठीक है। तो आपको पता है जो प्रोटिस्टा होते हैं वो तो यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है। मोनेरा जो होता है वो प्रोकैरियोटिक होता है और जो प्रोटिस्टा होता है वो क्या होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं। बी है एस्केरेशिया कोलाई, ई कोलाई जिसको बोलते हैं, ये क्या है, एक बैक्टीरिया है। और बैक्टीरिया आपको किसमें मिलता है, कौन से किंगडम में, ये मिलता है किंगडम मोनेरा में। और मोनेरा क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं। तो ये यूकैरियोटिक नहीं है, तो सही आंसर हो जाएगा ये। इसके बाद है यूग्लिना विरिडिस, ये क्या होता है, एक छोटा सा प्रोटेस्ट होता है, ठीक है, और ये यूकैरियोटिक होता है। Then D आता है अमीबा प्रोटियस। अब जो अमीबा प्रोटियस है वो किसके अंदर आता है, प्रोटोजोआन के अंदर आता है। और प्रोटोजोआन किसमें आता है, प्रोटिस्टा के अंदर आता है। और प्रोटिस्टा क्या होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है। तो ये भी यूकैरियोटिक है। तो correct answer is B. B क्या है, प्रोकैरियोटिक। अब ये वीडियो यार काफ़ी लंबी बन चुकी है, तो इस वीडियो में हम लास्ट दो क्वेश्चंस करेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, जो कि एक है 53। Given below is the diagram of bacteriophage. Bacteriophage क्या होता है, एक ऐसा वायरस होता है जो बैक्टीरिया पे अटैक करता है। इसमें करेक्ट ऑप्शंस की उसने बात करी है कि कौन सा क्या होगा। तो देखो ये तो सीधी सी बात है ना, ये होता है हेड, ठीक है। सी क्या होता है, कॉलर, ठीक है। इसके अलावा बी क्या होता है, शील्ड, ठीक है। और इसके अलावा डी क्या हो गया, टेल फाइबर होता है। तो करेक्ट ऑप्शन किस कौन सा रहेगा इसमें से, हम्म, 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 ठीक है, ये, ये, ये इसका सी रहेगा आंसर, ठीक है। तो सी is correct. Head हो गया, शेल्थ हो गया, कॉलर हो गया और टे, टेल फाइबर हो गया। हाँ, तो इसका होगा सी। इसके अलावा फिफ्टी फोर्थ देखेंगे लास्ट। 54 क्या है, select the correct combination of the statement एक से चार तक regarding the characteristic of certain organism. तो यहाँ पे हमें क्या देखना है, करेक्ट कॉम्बिनेशन देखना है स्टेटमेंट का उसके ऑर्गेनिज्म से जो साथ में ऑर्गेनिज्म दे रखा है। जैसे कि फर्स्ट क्या है, मिथेनोजेंस आर आर की बैक्टीरिया, बिल्कुल सही है, मिथेनोजेंस आर की बैक्टीरिया होते हैं और ये मीथेन का प्रोडक्शन करते हैं, which produce methane in marshy areas, एकदम करेक्ट है, ये तो सही है, ठीक है। तो फर्स्ट तो अपने को पता चल गया कि सही है। अब हम आते हैं नेक्स्ट पे, ठीक है। देन 54 के सेकंड पे आते हैं, Nostoc is a filamentous blue green algae, सही है, विच फिक्स एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, ये भी सही है, ठीक है, NCERT की लाइन में दे रखा है ये। थर्ड क्या है, chemosynthetic autotrophic bacteria synthesize cellulose from glucose, ये थोड़ा सही नहीं लग रहा है। जो कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया होते हैं वो क्या बोल रहा है कि ग्लूकोज से वो सेलुलोज को बनाते हैं। जबकि अगर आप NCERT में देखोगे तो वहाँ पे लिया है कि जो कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया होता है ना, वो ऑक्सीडाइज करते हैं वेरियस इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को, जैसे कि नाइट्रेट्स, नाइट्राइट्स और एक और दे रखा है अमोनिया, ठीक है? और उसको ऑक्सीडेशन करने के बाद जो एनर्जी बनती है उस एनर्जी से वो एटीपी बनाते हैं, ठीक है? ये दे रखा है वहाँ पे। तो ये थर्ड वाला तो सही नहीं है। फोर्थ क्या है? माइकोप्लाज्म लैक अ सेल वॉल, ठीक है? माइकोप्लाज्म जो होता है स्मॉलेस्ट लिविंग सेल यहाँ पे नोन है और सेल वॉल नहीं होती है and can survive without oxygen, ये भी सही है। तो करेक्ट क्या होगा? ए सही है, बी सही है, फोर्थ सही है, तो फर्स्ट सेकंड फोर्थ सही है। इसका आंसर हो जाएगा डी। तो 54 का क्या आंसर होगा? डी होगा। सो फाइनली हमारा जो वीडियो है वो खत्म हो चुका है। हमने लगभग यहाँ पे 45, 46, 47 जितने भी क्वेश्चंस करें, ठीक है। तो अगर आपको इससे हेल्प मिली है तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट भी करिए। And thank you so much video को देखने के लिए। Bye bye.